नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम automatic on off light बनाना सिखाने वाले हैं। जैसा कि मान लीजिए जो कहीं आप लाइट लगाते हैं ऑटोमेटिक आपका रात में चालू हो जाए और दिन में बंद हो जाए। और ये जो सर्किट होने वाला है, इस सर्किट पे चाहे आप एलईडी बल्ब लगाएं, चाहे सौ वाट का बल्ब लगाएं, यानी आप इस पर कोई भी लोड दे सकते हैं। वो मैं आपको बीच में बता दूंगा कि किस तरह का आपको उसमें ज़रूरत होता है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, इसी तरह से आपका सर्किट काम करेगा। जैसे दिन होगा वैसे बुझ जाएगा, जैसे रात होगा आपका जो है एलईडी बल्ब या सौ वाट जो भी लोड दिए हैं वो आपका ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए बताते हैं कैसे इस सर्किट को आप बना सकते हैं। तो दोस्तों क्या है, इस सर्किट को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक रिले की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो रिले लिया है ये हमारा छः वोल्ट का रिले है। मेरे पास इस समय पाँच वोल्ट का रिले नहीं है। अगर आपके पास पाँच वोल्ट का रिले मिल जाता है तो पाँच वोल्ट, नहीं तो छः वोल्ट भी आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए रिले अगर आपको सस्ते में जब मिलेगा तो इस टाइप का मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे इस टाइप का मिलेगा। तो यहाँ पे होता यह है कि इसमें देखिए ये जिधर तीन पिनें होती हैं उधर का दोनों साइड साइड की ये कॉयल की पिन होती है, ये कॉमन पिन होता है और ये एनसी होता है और ये एन ओ, मतलब normally normally close normally open, इस तरह से इसकी पिनें होती हैं, ठीक है। तो ठीक इसी तरह से हमारा इसमें भी है। यहाँ पे देखिए ये कॉमन पिन है ये, और ये दोनों कॉयल की पिनें हैं और ये नॉर्मली ओपन पिन है, ठीक है। इस तरह से हमारे पास बारह वोल्ट का ये बड़ा वाला छोटा रिले है, तो बारह वोल्ट का हम नहीं यूज करने वाले, हम इसका यूज करने वाले हैं। आप भी पाँच वोल्ट छः वोल्ट का रिले अगर होगा तो उसको यूज करिएगा, ठीक है। इस तरह से रिले ले लेना है। अब आपको चाहिए एक ट्रांजिस्टर, ठीक, इस तरह से आपको एक ट्रांजिस्टर ले लेना है। इसका नंबर है बी सी पाँच सौ सैंतालीस, ठीक है, ये बी सी पाँच सौ सैंतालीस। इसमें होता यह है, जब इसको आप इस तरह से अपने सामने रखेंगे तो ये कलेक्टर होता है, बीच में बेस होता है और ये इमीटर होता है, ठीक है। इस तरह से आपको ये कलेक्टर बेस इमीटर, लेकिन भाई जिसको नहीं याद रहेगा तो आप इसी तरह समझिए कि इसको ऐसे आप ले लेंगे और रिले का देखिए यहाँ पे ये दोनों कॉइल की पिनें साइड साइड की हैं, तो इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर को यानी इस पिन को हमें डायरेक्ट अपने किसी भी एक पॉइंट पे, इधर या इधर, इसमें किसी भी पॉइंट पे आप जोड़ सकते हैं। लेकिन आप ठीक सर समझिए कि आपको इसको इधर ही जोड़िए तो अच्छा है, क्योंकि ज़्यादा करके माइनस अपने रिले पे हम इधर से ही देते हैं। वीडियो थोड़ा लंबी हो सकता है, लेकिन ये दोस्तों आपको बहुत ही यूज़फुल वीडियो होगा, ठीक है। और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमको कलेक्टर को यहाँ पे जोड़ लेना है, ठीक है। अब इसके बाद हमको ले लेना है एक रजिस्टेंस। तो रजिस्टेंस का जो वैल्यू होगा वो होगा हमारा हंड्रेड किलो ओम का। देखिए हंड्रेड किलो ओम आपका इस तरह से ब्राउन ब्लैक येलो, ठीक है, इस तरह से आपका होगा। इस रजिस्टेंस को आपको जोड़ना कहाँ है, आइए हम ये बता देते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका जो ये इमीटर है और ये बेस है, इन दोनों के बीच में इस रेजिस्टेंस को आपको जोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा सा आप अच्छी तरह से मोड़ लीजिएगा, ठीक है। इसको ऐसे हम यहाँ पे लगाएंगे, तो हम थोड़ा सा और इसको ऐसे मोड़ लेते हैं जिससे देखने में थोड़ा अच्छा लगे, ठीक है। इस तरह से हम मोड़ के यहाँ पे अपने ट्रांजिस्टर के बेस और इमीटर, तो इसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता है, बेस और इमीटर के बीच में इस रेजिस्टेंस को लगा लेना, ठीक है। इसके बाद अब आपको चाहिए एक ldr, चूँकि हमको क्या है कि जैसे ही रात हो वैसे हमारा जलने लगे, जैसे दिन हो वैसे बुझने लगे, तो कोई ऐसा सोर्स चाहिए जो आपका दिन और रात में वो काम करता हो, ठीक है। तो उसके लिए आपको सबसे सुपीरियर होता है ये ldr। ये ldr आप लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर, ठीक है, इसको आप ले लीजिए। ये थोड़ा आसानी से नहीं मिलता है, किसी अच्छी दुकान पे, मतलब आप किसी शॉप पे मिलेगा ही जो इसका यूज यूज करते हो, ठीक है। तो ये आपको पाँच से दस रुपये में लगभग मिल जाता है। तो इस तरह से एक ldr ले लेना है, इसमें भी आपका कोई प्लस माइनस नहीं होता है, ठीक है। तो इसको हमें कहाँ जोड़ना है, देखिए इस तरह से यहाँ पे जो इसका बेस है, यानी देखिए यहाँ पे जो आपका ट्रांजिस्टर का बेस है इस पे, और जो प्लस सप्लाई जो आप देंगे, यानी अभी प्लस हम इस पे जोड़ेंगे तो प्लस हमको प्लस पे और बेस पे हमको इसको लगा देना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से हम इसको लगा देंगे। तो अभी दोस्तों हमने हमारा सर्किट बनके यहाँ कंप्लीट हो चुका है, ठीक। बस इतने कंपोनेंट की आपको ज़रूरत है। बस अब ज़रूरत क्या है कि जितने वोल्ट का आपका रिले होगा उतने वोल्ट की इसको सप्लाई चाहिए, डीसी सप्लाई। तो वो मान लीजिए हमारे पास छः वोल्ट का है, पाँच वोल्ट का है, तो हम क्या करेंगे, इस तरह का जो चार्जर आता है, चार्जर किट, इसका भी यूज कर सकते हैं, जो कि हमारा ये पाँच वोल्ट से प्लस ये सप्लाई देता है, तो इस पर अच्छी तरह से काम कर जाएगा। तो मेरे पास एक देखिए एडाप्टर, जैसे ये जो भी आपका मोबाइल का आपका चार्जर है, इसका भी यूज हम कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे ले लिया है एक डाटा केबल जो कि यहाँ से कटा हुआ, ठीक है। तो यहाँ हम इसको इसके साथ कनेक्ट कर देंगे, और कनेक्ट कर देने के बाद अब देखिए सबसे पहले इसको हम सप्लाई कहाँ देना है वो चीज़ मैटर है, ठीक है। तो ये इसका माइनस हुआ, ये प्लस हुआ, तो प्लस को हमको जोड़ देना है यहाँ रिले के प्लस पे डायरेक्ट, इस तरह से जहाँ हमने ldr को जोड़ा है उसी पॉइंट पे हमको डायरेक्ट यहाँ पे जोड़ देना है। और इसका जो माइनस वायर है, इसका जो माइनस सप्लाई है, ये ट्रांजिस्टर के इमीटर पे हमको यहाँ जोड़ देना है, यानी जहाँ हमने रजिस्टर को जोड़ा है, ट्रांजिस्टर का इमीटर जोड़ा है, उसी पॉइंट पे हमको यहाँ इस तरह से माइनस सप्लाई को जोड़ देना है, ठीक। ये सप्लाई हमारा कंप्लीट हो चुका। अब इस सर्किट से हम जो ऑन ऑफ करेंगे वो चाहे आप सात वाट का, दस वाट का, बीस वाट का, सौ वाट का, दो सौ वाट का, कोई भी आप ऑन ऑफ इसके साथ कर सकते हैं। तो इसके लिए देखिए हमने एक एलईडी बल्ब लिया है और एक यहाँ सौ वाट का बल्ब लिया। दोनों को टेस्ट करके आपको दिखाएंगे कि कैसे इससे हम जला सकते हैं। अब दोस्तों क्या है, इसको हमें जो भी मतलब लोड कनेक्ट करना है उसको हम बताते हैं कैसे इसमें आप लोड कनेक्ट करेंगे जो ऑटोमेटिक ऑन ऑफ हो, ठीक है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे देखिए एक ले लिया होल्डर और प्लग लगा हुआ। तो आइए सबसे पहले इसमें हम कोई भी एक बल्ब लगा के चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ जैसे हमने लगा दिया और देखिए हम इसको अपने बोर्ड के साथ कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो है कि ये ऑन ऑफ हो रहा है, ठीक है। अब क्या करना है, इस पे लोड देने के लिए हमको यहाँ पे एक कोई भी वायर हमको यहाँ से कट कर लेना है, ठीक। कोई भी एक, चाहे आप रेड करिए चाहे ब्लैक करिए, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी एक वायर यहाँ से हमको इस तरह से कट कर लेना है। अब कट करने के बाद इसको ऑटोमेटिक के साथ कैसे आप जोड़ेंगे, जैसे कि आपका रात में ऑटोमेटिक चालू हो जाए और दिन में बंद हो जाए। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई ऐसा जगह है जहां आप रोज़ रोज़ मतलब समय से नहीं जाके बंद कर सकते हैं, तो वैसी जगह पे आप इसको लगा देंगे तो ऑटोमेटिक वहां जाएं आप न जाएं, ये ऑटोमेटिक आपका ऑफ रहेगा दिन भर जब तक आपका मतलब सप्लाई रहेगा, ठीक है। और सप्लाई भागने के बाद तो खुद ही ऑफ हो जाता है। तो यहाँ देखिए एक वायर हमको जोड़ना है अपने रिले के कॉमन पॉइंट पे, यानी जो इसका बीच वाला पॉइंट है, ठीक, इस बीच वाले पॉइंट पे हमको ये कॉमन पिन को जोड़ देना है। अब दोस्तों यहाँ कॉमन वायर को जोड़ लेने के बाद अब जो दूसरा वायर है इसको हमें जोड़ देना है एनसी पे, यानी जो नॉर्मली क्लोज है उस पे हमें यहाँ इस तरह से जोड़ देना है। अगर इसको हम नॉर्मली ओपन पे या नो पर जोड़ देते हैं तो ये दिन में जलेगा, रात में बुझ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए सारे कनेक्शन हो चुके हैं। अब आती है इसके टेस्टिंग की बारी। तो उसके लिए हम एक छोटा सा यहाँ बोर्ड रख लेते हैं और इसको हम अपने चार्जर से सप्लाई दे देंगे। तो एक बार चार्जर की सप्लाई हम आपको चेक करके दिखा देते हैं। ये जो सप्लाई हमारी है वो पाँच वोल्ट के आसपास जो हमारा चार्जर दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए हमने रख लिया मल्टीमीटर और उसको एक बार ऑन कर देते हैं। मल्टीमीटर बीस वोल्ट पे रख लेते हैं और यहाँ पे चूँकि ये माइनस हमने दिया है, ठीक है, ये माइनस है और ये प्लस है, तो यहाँ देख सकते हैं फाइव पॉइंट वन नाइन यहाँ पे सप्लाई आ रही, ठीक है। यानी आप किसी भी छोटे मोटे चार्जर से इसको सप्लाई दे सकते हैं, ठीक। तो अब आइए इसको एसी से हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं।
तो यहाँ दोस्तों हमने एसी से कनेक्ट कर दिया, क्योंकि यहाँ पे सारी लाइटें अभी जल रही हैं, इसलिए हमारा ये बल्ब बुझा हुआ है, ठीक है। तो आइए हम लाइट को अपने बुझाते हैं, फिर देखते हैं जैसे ही लाइट हम बुझाएंगे वैसे हमारा देखिए यहाँ पे ये ऑटोमेटिक यहाँ पे जल जाएगा। अब जैसे बल्ब जलाएंगे वैसे ही हमारा ये मतलब बुझ जाएगा, ठीक है। जैसे मतलब रोशनी होगी वैसे ही हमारा ये बुझ जाएगा। देखिए जैसे जला वैसे बुझ गया। फिर हम इसको ऑन मतलब उसको ऑफ करेंगे तो ये हमारा जल जाएगा। देखिए इस तरह से यहाँ पे जल गया, जैसे ऑन हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे हमारा जो है ऑटोमेटिक बल्ब जो है वो काम कर रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आइए अब यहाँ पे एलईडी को भी हम कनेक्ट करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ से हम इसको ऑफ कर देते हैं, ठीक है। और फिर इसमें बल्ब को हटा के अपने एलईडी बल्ब को यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक। एलईडी बल्ब लग गया, इसको हम ऑन कर देते हैं। अभी देखिए जैसे हमारा अंधेरा होगा वैसे जल जाएगा और जैसे फिर उजाला होगा ये बुझ जाएगा। देखिए बिल्कुल वहाँ से बस मैं स्विच को केवल ऑफ कर रहा हूँ अपने बल्ब के जो यहाँ पे मतलब यहाँ पे लाइट के लिए लगाए थे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप इस सर्किट को बना सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। आप जब इसको सर्किट में आप बना लेंगे तो आप किसी बॉक्स में इसको फिट करके और दो वायर यहाँ से इसका निकाल सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा भाई, मेहनत बहुत लगता है, आपसे कोई पैसा वैसा तो मैं मांगता नहीं हूँ तो। और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, उनका भी हो सकता है कुछ इस तरह का सर्किट बनाने का मूड हो तो वो भी बना लेंगे। बाकी चैनल को आप सब्सक्राइब किए हैं तो ठीक है, आपका धन्यवाद, नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।